चलिए बच्चों, गुड मॉर्निंग। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं features ऑफ business cycle. हम लोगों ने इसके पहले क्या पढ़ा था आप लोगों को याद होना चाहिए, फेजेस याद है आप लोगों को? हम लोग ने फेजेस पढ़ा था बच्चों, ठीक है, क्लियर है? एक छोटा सा रिकॉल कर लेते हैं कितने फेजेस होते हैं। बेसिकली चार फेजेस हम लोग ने पढ़ा था। एक्सपांशन, जिसके अलग अलग नाम थे, ठीक है, also called as boom period, अगर थोड़ा लंबे पीरियड के लिए हो तो, ऐसा नहीं एक दो दिन के लिए, कुछ महीने भी तो चलें, ठीक है, या कुछ दिन, है ना। अपस्विंग भी कहते हैं इसे, इकोनॉमी जब स्विंग पे आती है। पीक को भी हम लोग बूम पीरियड कहते हैं, मगर शॉर्ट टर्म के लिए होता है वो। प्रॉस्पेरिटी जब एग्जॉस्टिंग ऑफ रिसोर्सेज हो जाता है। कॉन्ट्रेक्शन को हम डाउन स्विंग कहते हैं, जब इकोनॉमी में हमारे दो प्रकार के कॉन्ट्रेक्शन होते हैं बेसिकली, जो मैं सोचता हूँ, एक वो जो सर्टेन है, जो हमें पता है हर बिजनेसमैन को क्या आने वाला है, कपड़ा, गर्म कपड़े नहीं बिकेंगे ठंडी में, ठंडे कपड़े नहीं बिकेंगे गर्मी में, we know that, है ना। हर बिजनेस का अपना एक आउट स्विंग, अप स्विंग और डाउन स्विंग होता है, तो वो जो पता है उसे हम डिफ्लेशन कहते हैं और सर्टेन है। बट जो अचानक से आ जाए कॉन्ट्रेक्शन, जो अभी हमारे देश में, मेरे को नहीं लग रहा किसी भी एसी और कूलर वाले को लग रहा होगा कि गर्मी में उनकी चीज़ें नहीं बिकेंगी, जो भी नहीं बिक रही है, जो हालत ख़राब है, जो उनके लिए अनसर्टेन कॉन्ट्रेक्शन हुआ वो, और मार्केट उनका पूरा डाउन स्विंग पे है, और अगर ऐसा छः महीने हो गया, दो क्वार्टर हो गया, तो रिसेशन की तरफ चले जाएंगे हम लोग, ठीक है। चलिए सॉरी, ओके। और आखिरी में था कि जब इकोनॉमी बिल्कुल डाउन हो जाती है तो डिप्रेशन, और फिर वो रिकवरी के फेज में हम ट्रफ कहते हैं, ट्रफ कहते हैं उसको, ठीक है। ये हम लोगों ने पढ़ा है तो इसको भूलना नहीं है बच्चों, ठीक है। चलो बहुत शानदार, ये आप लोगों को समझ में आया था, मैंने आप लोगों को पढ़ाया था, ओके। ये जो वर्ड है ये क्या होता है बेटा? Real GDP, the actual increase in the production activity, the actual increase in the production activity which also increase the real output, real employment, number of resources का यूजेस बढ़ रहा है, तो एक्चुअल जीडीपी होगा। यानी मनी वैल्यू भी बढ़ रही है गुड्स की, है ना, एक्चुअल आउटपुट भी बढ़ रहा है, एम्प्लॉयमेंट भी बढ़ रहा है, तब रियल जीडीपी। अगर सिर्फ मनी वैल्यू ऑफ गुड्स बढ़ रही है बट एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी और आउटपुट नहीं बढ़ रहा, मनी वैल्यू क्यों बढ़ती है? क्योंकि महंगा होता है सामान, है ना, मगर आपकी एम्प्लॉयमेंट नहीं बढ़ रहा आउटपुट, तो वो सिर्फ नॉमिनल जीडीपी होता है, नाम का जीडीपी, जो कई देश इसका उपयोग करते हैं लोगों को बेवकूफ़ बनाने में, क्योंकि लोगों को क्या लगता है जीडीपी मतलब मनी वैल्यू, तो अब मनी वैल्यू तो तब भी बढ़ेगी ना जब आपकी डिमांड होगी, भले आपके रिसोर्सेज यूज़ होना हो, तो गुड्स तो महंगे होना ही होना है। तो we are talking about the real facts, not कि सिर्फ मनी वैल्यू जो शो करे, ठीक है, क्लियर है। अब ये जो लाइन है इसको ट्रेंड लाइन कहते हैं हम लोग। देखो ट्रेंड कैसा शो कर रहा है, अगर आप, आप, आप इसको इनिशियल लेवल पे देखो तो ये देखो यहाँ से स्टार्ट हुआ एक्सपांशन के लोएस्ट पॉइंट से पीक तक पहुँच गया, हाँ बराबर कि नहीं बराबर। भले हम लोग बीच में कॉन्ट्रैक्शन से भी होते हुए जा रहे हैं, मगर अल्टीमेटली हमारा जो ट्रेंड शो कर रहा है कि हम लोग अपवर्ड ही है, यानी कॉन्ट्रैक्शन एक ऐसा फेज है जो आने ही वाला है, बट फिर भी हम लोग अपने आप को बेहतर स्थिति में पाते हैं। क्योंकि अगर मैं इसको नीचे करूँगा यहाँ से तो देखो, है ना, इसको मैं और अगर ऊपर ले आता हूँ, फॉर एग्जाम्पल ऐसे लेके गया, तो ये अभी और ऊपर जाएगा, तो it is good for a country. अभी ग्रीस का एग्जाम्पल देते हैं आपको, ग्रीस की हालत बहुत ख़राब, 2010 के बाद वो देश पूरी तरीके से बर्बाद हो गया ना, उसके पास कुछ नहीं बचा, ठीक है, क्लियर है।
कुछ नहीं बचा उस देश के पास में, ठीक है। तो 2010 से आप समझ सकते हो कि ग्रीस पूरा ऐसा जा रहा है, ये 2010 से ग्रीस की स्थिति है, ये ट्रेंड है। तो अगर ऐसे देखोगे तो मान लो पीक से पूरा, अब वो और नीचे चलते जाएगा निगेटिव। आप ग्रीस की हिस्ट्री ज़रूर पढ़िएगा, आपको पता चल जाएगा, ठीक है बच्चों। ये ट्रेंड बताता है, ओके। जैसे अभी हमारे देश में अनएम्प्लॉयमेंट फॉर एग्जांपल मान लो अनएम्प्लॉयमेंट इस फेज पे बढ़ रहा है, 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 तो ये शो होगा। या फिर अनएम्प्लॉयमेंट को इसको ले लो और ये एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी, तो ये तो ट्रेंड शो ही हो रहा है कि यही होने वाला है, गैप बढ़ेगा और बराबर है। चलो समझा। हम लोग आज पढ़ने वाले business cycle, तो उसके तरफ जाते हैं, थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। चलिए पहले business cycle का पॉइंट क्या है, फीचर्स पढ़ते हैं। पहले फीचर्स पढ़ेंगे बेटा, फिर इंडिकेटर्स पढ़ेंगे। फीचर्स एक बार क्लियर हो गए तो इंडिकेटर्स आसानी से हो जाएंगे, ठीक है। Business cycle occur periodically although they do not exhibit the same regularity. Yes, एक पीरियड होता है हर business cycle का। जैसे मैंने आपको डिफ्लेशन का एग्जांपल दिया। अब कपड़ा व्यापारी को पता है ना कि मैं मेरे कपड़े कब बिकेंगे कब नहीं बिकेंगे, है ना। गोल्ड वाले को पता है मेरा मार्केट कब होता है कब नहीं होता है, दे they know, है ना। जैसे हम लोग नॉर्मली गोल्ड हो गया या इलेक्ट्रॉनिक आइटम हो गया, हम लोग नॉर्मली फेस्टिव सीजन में खरीदते हैं, है ना। हम लोग इंडियंस का जो बिलीव है, देख एक साइकिल होता है हर चीज़ का। अभी जैसे अभी आप देखो, और सबकी सेम जो साइकिल होती है, चाहे वो पीक हो चाहे वो एक्सपांशन हो कॉन्ट्रैक्शन हो, सबका सेम रेगुलरिटी नहीं है कि इतने वक्त के लिए आएगा, इतने टाइम के लिए आएगा, तभी आएगा। किसको पता था कि हमारे शादी के सीज़न में मार्च अप्रैल मई में ना शादियाँ हो पाएंगी, ना लॉन की बुकिंग होगी, ना डेकोरेशन का सामान बिकेगा। आ, समझ में आ रहा है? ये पीक टाइम था, गोल्ड का सामान, इलेक्ट्रॉनिक आइटम, एसी, कूलर, पूरा धंधा बंद पड़ा हुआ है। अनसर्टेन होता है ना, तो इंटेंसिटी भी डिफरेंट होती है। और अभी हम लोग अगर छः महीने ऐसी हो गया तो रिसेशन पे चले जाएंगे। क्लियर है? हम लोग अभी ऑलमोस्ट कॉन्ट्रैक्शन फेज में हैं, बहुत हाई कॉन्ट्रैक्शन फेज में है, और रिसेशन की तरफ हम लोग ऑलमोस्ट जा चुके हैं। अगर कोई बोले नहीं तो गलत बात है। देखिए गवर्नमेंट हमेशा आपको ऑप्टिमिस्टिक बात बोलेगी या रिकॉर्ड को फज करेगी, ठीक है। आपको ये बिलीव करना है कि अगर इकोनॉमी बंद पड़ी हुई है तो रिसेशन की तरफ जाना ही जाना है, ठीक है। इस बात को ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है सेकंड वाला, business cycle है for distinct phases. Yes, peak short term के लिए भी होता है, एक हफ्ते का भी हो सकता है पीक, दो हफ्ते का भी हो सकता है, एक महीने का भी हो सकता है। एक्सपांशन के भी अपने फेजेस हैं, ठीक है। जैसे भी प्याज के दाम बढ़े थे, पीक पे था, अब वो एक, एक महीने के लिए हुआ था तो वो अलग प्रकार का फेज हो गया। नॉर्मली अगर प्याज के दाम बढ़ रहे हैं, आप लॉजिक डायग्राम के थ्रू समझो, जैसे अभी बीच में एक महीने के लिए बढ़ा था प्याज का दाम, तो इट्स लाइक दिस, अभी ऐसा है। जब नॉर्मली बढ़ते तो इट्स लाइक दिस, दोनों के फेजेस में अंतर है। तो ये थोड़ा टाइम लेता है और ये शॉर्ट टर्म पे बढ़ा और कम भी हो गया। लॉजिक समझा मैंने क्या बोला आपको? अभी वो ऑटोमोबाइल सेक्टर को देखो, ऑटोमोबाइल सेक्टर ऐसा था हमारे यहाँ पर, लोग गाड़ियाँ तो खरीदते हैं ना, ऑटोमोबाइल सेक्टर भी ऐसा है, पूरा कॉन्ट्रेक्शन में उसकी इकोनॉमी हो सकता है। मैं कह सकता हूँ कि ऑटोमोबाइल सेक्टर डिप्रेशन में जा चुका है, वन ऑफ द सेक्टर की बात कर रहा हूँ मैं, क्योंकि कोई खरीद रहा ही नहीं ना, गाड़ियाँ खरीदना बंद कर दी लोगों ने। और ये तो जनवरी से दिसंबर से था, ये कोविड के पहले से।
ठीक है, सबकी अपनी लेंथ है और वो these phases automatically shows their smoothness and regularity. वो खुद ही बता रहे थे कि वो कितने स्मूथ और कितने रेगुलर है, कितने इरेगुलर है, वो उनका फेज ही बता देता है। The length of each phase is also not definite, we don't know कि पीक कितने टाइम के लिए आएगा, एक्सपांशन का क्या टाइम फेज होगा, है ना। नॉर्मली हम लोग क्वार्टर्स में डिवाइड करते हैं, एक दो तीन महीने, छः महीने, नौ महीने, तो उसके हिसाब से हम काम कर सकते हैं, समझा सकते हैं। बट अगर आपको बोला छः महीने तो आपके दिमाग में रिसेशन आना चाहिए, वन टू थ्री ईयर्स तो डिप्रेशन की तरफ हम जा सकते हैं, है ना। बूम पीरियड का अपना एक वीक होता है, एक मंथ भी हो सकता है, कुछ दिन भी हो सकते हैं। ठीक है, क्लियर है? क्लियर बच्चों? चलो थर्ड पॉइंट क्या बोलता है, business cycles generally originate in free market economy. What is free market economy? So free market economy वो होती है जो डिमांड और सप्लाई पे वर्क करे, जहाँ गवर्नमेंट का कोई कनेक्शन नहीं है, इंटरफेरेंस नहीं है। इंडिया भी one of the free market economy में ही आएगा क्योंकि सरकार ने ऑलमोस्ट पूरा प्राइवेटाइजेशन कर चुका है। वो तो अभी सरकार ने कंट्रोल किया प्राइस डिटर्मिनेशन को क्योंकि हालात वैसे हैं, तो नॉर्मली तो पूरा प्राइवेटाइज ही हो चुका है, है ना। क्योंकि जहाँ सरकार का कंट्रोल होगा वहाँ साइकिल्स को तो मैनेज किया जा सकता है। लॉजिक समझ रहा है? जहाँ लगा cycle out of the control जा रही है तो वहाँ गवर्नमेंट कंट्रोल कर लेगी, जैसे चाइना का एग्जाम्पल हम लोग ले सकते हैं। Okay, clear. And these cycles are pervasive, मतलब जब ये जैसे कॉन्ट्रेक्शन आता है तो सिर्फ एक सेक्टर में नहीं आता, वो हर सेक्टर को अपने लप-, अंदर लपेटेगा। अब जैसे automobile sector for example, example देता हूँ, लोगों ने अगर गाड़ी खरीदना कम कर दी तो वो लोहे की डिमांड कम हो जाएगी, स्टील की, steel industry, iron industry, plastic industry, logic समझ, लेदर इंडस्ट्री, टायर नहीं बिकेंगे ना, इंजीनियर, लेबर इंडस्ट्री, वो हर सेक्टर को ऑलमोस्ट अफेक्ट करने वाला है। एग्री-, एग्रीकल्चर की अगर फूड प्रोडक्ट की अगर डिमांड कम होती है तो सीड्स की डिमांड कम हो जाएगी, पेस्टिसाइड्स की डिमांड, फार्मर्स, ट्रैक्टर्स, समझ रहे, डिस्ट्रीब्यूशन, वेयर हाउस, तो वो अफेक्ट पूरा। परवेसिव का मतलब होता है applicable to all sectors, applicability to all sectors. तो वो लिखा ना उसमें, एक सेक्टर में अगर डिस्टर्बेंस हुआ, जो मैंने आपको भी एग्जांपल दिया, तो दूसरे सेक्टर भी ईजिली अफेक्ट होंगे उससे, जो मैंने आपको भी एग्रीकल्चर का एग्जांपल दिया, ऑटोमोबाइल का एग्जांपल दिया, होना ही होना है ना। एग्रीकल्चर सेक्टर की अगर डिमांड कम होती है तो फॉर एग्जांपल, तो उससे जो उसके जो रॉ मटेरियल उसकी डिमांड कम हो जाएगी, तो इंडस्ट्री की डिमांड कम हो जाएगी क्योंकि वो एग्रीकल्चर से रॉ मटेरियल लेते हैं, तो कैपिटल गुड्स की डिमांड कम हो जाएगी, मशीनों की, डिस्ट्रीब्यूशन की डिमांड कम हो जाएगी, ट्रांसपोर्टेशन, अब जब माल बनेगा नहीं तो बिकेगा कहाँ से, डिस्ट्रीब्यूट कहाँ से होगा, और मार्केट की डिमांड कम हो जाएगी, जो मार्केट है वो सूने हो जाएँगे। कनेक्टेड होता है सब, भूलने का नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ भैया आप लोग। Although all sectors are adversely affected by business cycle, डेफिनेटली देखिए एक बात बता मेरे को, तू गाड़ी नहीं खरीद रहा है बट तू खाना तो खा रहा है ना। भाई आज तुम्हारे घर में गाड़ी नहीं खरीद रहे हो, तुम टीवी नहीं खरीद रहे हो, फ्रिज नहीं खरीद रहे हो, मगर तुम्हारे घर फूड तो आ रहा है। आ, सर कहाँ फूड आ रहा है, हम लोग तो मैगी खाते हैं, तो मैगी तो मैदे से आता है, तो वो तो एक एग्रीकल्चर इंडस्ट्री का ही पार्ट हुआ ना। लॉजिक समझ रहे हैं? तो अगर business cycle का जो बेसिक इफेक्ट है वो क्या पे पड़ता है, जल्दी बोलो, कैपिटल गुड्स पर। वो गुड्स, वो इंडस्ट्रीज जो मशीन्स पे बेस्ड है, लाइक जैसे मैंने इलेक्ट्रॉनिक आइटम का एग्जांपल दिया आपको, फर्नीचर कौन खरीद रहा है अभी? कोई नहीं खरीद रहा, तो वुड इंडस्ट्री पे फर्क पड़ेगा। एग्रीकल्चर इंडस्ट्री को उतना फर्क नहीं पड़ता क्योंकि लोग खरीदेंगे ही। लिखा है उसमें देखो, some sector such as capital goods, machines, इनको फर्क पड़ेगा। Durable consumer goods, TV, fridge, washing machine, furniture, ये डिसप्रोपोर्शनेटली इफेक्ट होते हैं, मतलब हमें नहीं पता, इनडेफिनिट फेज के लिए इफेक्ट होते हैं, कब ठीक होगा नहीं पता हमें, एज कंपेयर टू एग्रीकल्चर। है ना। Industrial sector is more expose to adverse effect of trade cycle, यानी अगर कोई भी प्रकार का डिप्रेशन आया, रिसेशन आया, तो सबसे ज़्यादा इफेक्ट किसको होगा? इंडस्ट्रियल को, जो भी हम देख रहे हैं। अब आप मास्क इंडस्ट्री बहुत खतरनाक तरीके से पनपने वाली, आगे ध्यान रखना, मास्क इंडस्ट्री, मास्क, मास्क की मास्क बनाएंगी बड़ी बड़ी कंपनियां, ब्रांडेड आएंगे, नाइकी के आएंगे, एडिडास के आएंगे, शिफ्ट करेंगे लोग अपनी, अ, सेगमेंटेशन को। एग्रीकल्चर सेक्टर को कहाँ फर्क पड़ा उतना, लोग कंज्यूम कर ही रहे हैं। आप बोले सर फास्ट फूड को फर्क पड़ा, ठीक है ना, कोई बात नहीं, कैश क्रॉप्स तो बिक रहे हैं, जो नॉर्मल फूड है वो तो बिक ही रहा है। फार्मेसी चल रहा है तो फार्मेसी भी कहीं ना कहीं किसको, अ, अ, इंप्रूव कर रहा है, एग्रीकल्चर को। दवाइयाँ बन रही हैं, है ना, chemical industry, bio-, biological industry. Logic समझ रहा है पक्का? चलो बढ़िया, क्वेश्चन पूछ सकता है अपने को ना, तो अपने को ध्यान रखना है। ओके चलिए नेक्स्ट हम लोग आ जाते हैं बच्चों फोर्थ पॉइंट पर, फिफ्थ पॉइंट पर, सॉरी, है ना। Mm, business cycles are exceedingly complex phenomena, we all know that. We don't know कौन सी साइकिल कब आएगी, कितने वक्त के लिए आएगी, अचानक से रहती है। किसी भी साइकिल के, यानी हर साइकिल का यूनिफॉर्म कैरेक्टरिस्टिक नहीं है, मतलब एक जैसे नहीं है वो। अब बूम पीरियड सडन अचानक, उसके रीज़न भी एक जैसे नहीं होते। अब वो प्याज क्यों महंगी हुई थी उसके पचास रीज़न हो सकते हैं, होर्डिंग्स हो सकता है, डिमांड। हमने तुर्की तक से प्याज बुलवाए थे, सौ रुपये की एक प्याज थी, पचास रुपये की एक प्याज आधा किलो की, चाइना से प्याज बुलाना पड़ता था हम लोगों को, जबकि हम लोग एग्रीकल्चर प्रोडक्शन के लिए one of the important nations हैं। ठीक है, we don't know, we, we can't predict the actual और एक्यूरेट, आप बोल सकते हो कि रीजंस, बराबर है, है ना, एग्जैक्ट रीज़न हम लोग नहीं, आ, आ, वो कर सकते, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, मैं छोटा सा आप लोगों के लिए, हाँ थैंक यू, सॉरी। ठीक है बच्चा, समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ आप लोगों को, पक्का? ओके, तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है, एक्यूरेट प्रोडिक्शन हम लोग नहीं कर सकते। ओके, एक्यूरेट प्रोडिक्शन हम लोग नहीं कर सकते किसी भी ट्रेड साइकिल के आने के पहले। ओके, किसी भी ट्रेड साइकिल के आने के पहले उसका प्रेडिक्शन नहीं हो सकता, नहीं हो सकता। देखो आ गया, समझ में आ गया पक्का? चलो बढ़िया, शानदार।
Next, repercussions of business cycle. Repercussion की बेसिक मीनिंग अगर आप लिख लेंगे तो एक ऐसा ट्रेंड जो अनसर्टेन था और हमने वेलकम नहीं किया, मतलब हम उसके लिए रेडी नहीं थे। एक ऐसा ट्रेंड या ऐसा फेज जो अनवेलकम है, मतलब जिसके लिए हम रेडी नहीं थे, अनसर्टेनली हमारे सामने अराइज हो गया। ठीक है, जैसे कल, कल ये जो हुआ अभी इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री के लिए तो ये आतंक की तरह आया एकदम से कोविड। अब ये डिजिटल इंडस्ट्री को देखो आप, ये जो कम्युनिकेशन है और ये डिजिटल मीडिया, नेटफ्लिक्स, अमेजॉन और ये टेली कम्युनिकेशन सेक्टर है, इनके लिए भी रिपरकशन ही हुआ ना। अचानक से डिमांड बढ़ी और ऐसी बढ़ी कि, अ, मतलब, अ, आप समझ रहे हो लॉजिक क्या है, ख़त्म ही कर दिया था उन लोगों ने, है ना। बूम पीरियड पे भी जितने भी डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म्स है सब ऐसे हैं अभी यहाँ पर बैठे, इतनी डिमांड है। हो सकता है छः आठ महीने बाद में हल्का सा फर्क है, मुझे नहीं लगता वो इसी फेज़ में जाने वाले हैं, जिस तरीके की डिमांड है उनकी भी, है ना। बूम फेजेस में आप समझ मैं किन, किन सेक्टर्स की बात कर रहा हूँ, ठीक है। अमेजॉन, नेटफ्लिक्स, जो आपके डेटा पैकेजेस हैं उसकी आप डिमांड देखिए कहाँ से कहाँ पहुँच गई है। ओके, आ, तो रिपरकशन की मीनिंग समझा आपको। साइमल्टेनियसली फेल्ट, आपको फेल्ट होती रहती है, है ना, कि यार कुछ ना कुछ अनसर्टेन आने वाला है, कुछ ऐसी चीज़ आने वाली है जो अनवेलकमिंग होगी, है ना। और हर इकोनॉमिक वेरिएबल पे वो आपको फील होते रहता है। जैसे सबसे पहले सबसे ज़्यादा अफेक्ट किसको होता है, सबसे ज़्यादा आपका आउटपुट कम दिखता है आपको, पहले आपका आउटपुट पे फ़र्क पड़ता है। अब डेफिनेटली आउटपुट पर अगर फ़र्क पड़ा तो एम्प्लॉयमेंट पे फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि जब प्रोडक्शन ही नहीं होगा तो रिसोर्सेज यूज़ नहीं होंगे, रिसोर्सेज यूज़ नहीं होंगे तो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ नहीं आएंगी। क्लियर है मेरे बच्चों? अब पैसा, अब एम्प्लॉयमेंट नहीं आएगा तो पैसा नहीं आएगा, पैसा नहीं होगा तो नो इन्वेस्टमेंट, है ना, पैसा नहीं है तो नो कंजम्पशन, इंटरेस्ट रेट कम हो जाएंगे, ट्रेड कम हो जाएगा, प्राइस लेवल कम हो जाएगा। होगा कि नहीं होगा? सब ट्वेल्थ में पढ़ाया मैंने आपको नेशनल इनकम में। ओके, क्लियर? एक साइकिल की तरह अगर इसको समझे तो कैसे समझेंगे मेरे बच्चों? सर सिंपल है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर देश के अंदर आउटपुट बनता है तो रिसोर्सेज यूज़ होते हैं, सर एम्प्लॉयमेंट आता है, सर एम्प्लॉयमेंट आता है तो सर इनकम आती है, सर इनकम होती है तो सर डेफिनेटली कंजम्पशन होता है, क्योंकि हम पहले अपने नीड्स को फुलफिल करेंगे। सर फिर पैसा बचेगा तो सेविंग्स होगी, सर फिर सेविंग्स होगी तो इन्वेस्टमेंट होगा, और ये साइकिल ऐसे चलती है, चलती कि नहीं चलती? तो अगर एक सेक्टर पे एक वेरिएबल पे फ़र्क पड़ा तो वो पूरों को अफेक्ट करेगा, क्योंकि अपन ने एक थ्योरी पढ़े थे, याद है, everything is depend upon everything else. हर, हर सेक्टर हर वेरिएबल क्या एक दूसरे पे डिपेंड है, डिपेंड है कि नहीं है? आज ही देख लो आप, आउटपुट का में पूरी इंडस्ट्रियल सेक्टर की तो हालत ख़राब हो चुकी है ना, हुई है कि नहीं हुई है? ऑलमोस्ट हर सेक्टर, एग्रीकल्चर को छोड़ के हर सेक्टर बर्बाद है।
ठीक है, पक्का समझा। इंटरेस्ट रेट्स कम है, आरबीआई बोल रहा है, आरबीआई ने रेपो रेट कम कर दिया, रिवर्स रेपो रेट कम कर दिया, भैया लोन लो, लिक्विडिटी लाओ बैंक में, पैसा आएगा तो इन्वेस्टमेंट होगा। लोग कहाँ ले रहे हैं अभी? लोग बोले बिजनेस पता ही नहीं क्या करना हमको फ्यूचर में, तो कहाँ से लोन लेंगे। और डेफिनेटली जब, अ, हर चीज़ लोअर साइड पे होती है तो आपके प्राइस लेवल्स भी क्या हो जाते हैं, कम, है ना, हर चीज़ का प्राइस गिरने लगता है। फ्यू सेक्टर्स को अगर मैं छोड़ दूँ, जैसे फार्मेसी का एग्जाम्पल मैंने आप लोगों को बार बार लिया, जैसे फार्मेसी में कैसा हो रहा है, मेडिकल फील्ड में भी डिमांड बढ़ रही है तो वेंटिलेटर्स की डिमांड बढ़ रही है, तो जो इंडस्ट्री वेंटिलेटर्स बना रही होंगी उनके लिए वो कैपिटल गुड्स एक बेहतर ऑप्शन होगा। अभी देखो बहुत सारी इंडस्ट्रीज क्या करेंगे मालूम क्या, बहुत सारी इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री वेंटिलेटर्स की कौन सा प्रोडक्शन चालू कर देगी देखना आने वाले टाइम पर। अब देखो शर्त लगाओ, ठीक है, नहीं मत लगाओ शर्त, पैसे नहीं है अभी आप लोगों के पास में भी ज़्यादा, ठीक है। प्राइस लेवल का जनरल प्राइस लेवल जब कम होता है तो उसको हम कहते हैं डिफ्लेशन, और जो बढ़ता है तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं, इन्फ्लेशन। ये आपको अभी तो कम, अ, डाउन लेवल पे है, ठीक है। लास्ट पॉइंट क्या बोलता है बेटा, second last, business cycles are continuous, फैलती है, है ना, एक बीमारी की तरफ फट फट फट, एक साइकिल एक अफेक्ट एक कंट्री में है दूसरी कंट्री में फैलेगा। अभी देखो ना, आज सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है भाई चाइना में, अब वो जो भी प्रकार की थी वहाँ, वहाँ की साइकिल, वहाँ का, वहाँ की इकोनॉमी डिप्रेशन में गई या रिसेशन में गई, कॉन्ट्रेक्शन में गई, तो चाइना से आने वाला तीन चार महीने के लिए, तीन महीने के लिए पूरा प्रोडक्शन पे अफेक्ट पड़ेगा, तो बाकी कंट्रीज को भी अफेक्ट पड़ा ना, है ना। और वो बीमारी की वजह से डेफिनेटली उनके प्रोडक्शन पे फ़र्क पड़ा, तो हम लोग जो उनसे सामान इंपोर्ट करते हैं तो हम पे फ़र्क पड़ा। हमसे जो लोग सामान अभी इंपोर्ट करते होंगे तो हमारा एक्सपोर्ट अभी बहुत रिडक्शन पे, क्योंकि प्रोडक्शन एक्टिविटी कम है, तो हम पे दूसरे देशों पे फ़र्क पड़ेगा। क्लियर है कि नहीं क्लियर है? हमारी डिमांड नहीं है, देखो देश, किसी भी देश की डिमांड नहीं है अभी ऑयल की, तो जो ऑयल कंट्रीज़ है, समझ में आ रहा है, जो अरब कंट्रीज़ है, जो क्रूड ऑयल वाला है, है ना, अभी दुनिया वर्ल्ड में अभी ऑयल की कोई डिमांड नहीं है। जितनी भी ऑयल कंट्रीज़ है ना, उनके ऑयल रिजर्व, उनके क्रूड ऑयल, उनके सबके प्राइसेस अभी आपने देखा होंगे निगेटिव और जीरो पे जा चुके थे, बैरल्स के हिसाब से, डॉलर्स के हिसाब से, आपने देखा होगा। तो ये अफेक्ट एक कंट्री पे फ़र्क पड़ता है तो एक कंट्री पे जो एक बिजनेस साइकिल आती है, ट्रेड साइकिल आती है, उसका अफेक्ट दूसरी कंट्री पे पड़ता है, ये आपको दिख रहा होगा। ठीक है बच्चों, ओके। अब इनके पास पैसा नहीं आएगा अरब कंट्री के पास में, तो ये जिनसे सामान खरीदते होंगे उनसे नहीं खरीदेंगे, तो वो कंट्री के एक्सपोर्ट्स कम हो जाएंगे। सो इस तरीके की साइकिल होती है, ठीक है। इंटरनेशनल इन कैरेक्टर एक कंट्री में चालू होता है, दूसरी कंट्री में फैलता है, और ऐसा होता ही होता है। हमने ग्रेट डिप्रेशन भी देखा था 1930 में, है ना, in the USA and Great Britain affected almost all the countries, क्योंकि इनके यहाँ पर गुड्स बनना बंद हो गए, तो इन, इन्होंने दूसरे से खरीदना बंद कर दिया क्योंकि पैसा था नहीं, है ना। तो क्या बाकी देश सेल्फ डिपेंडेंट होने लगे थे, तो यहाँ पर जो प्रोडक्शन था, एक्सेस ऑफ प्रोडक्शन, वो सब वेस्टेज में हो गया, तो इनके प्राइसेस फटाक से गिर गए। यहाँ पर इन लोगों ने क्या कर दिए थे, वर्ल्ड वॉर वन के बाद में ह्यूज प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ा दी थी अपनी, अनाप शनाप, मतलब एक्सेस में प्रोडक्शन करके रखे थे।
क्लियर है? तो वही कंट्रीज को ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है जो कैपिटलिस्ट होती है, लाइक जो फ्री मार्केट इकोनॉमी पे चलती है, जिनका मेन फोकस होता है to earn maximum profit, capitalist countries ना, जिनका मेन मकसद होता है टू क्रिएट वेल्थ, जो फ्री मार्केट पे ज़्यादा फोकस करती है, तो उन पर ज़्यादा फर्क पड़ता है। ओके, क्योंकि सरकार का नियंत्रण होता नहीं है। तो वो हुआ था ग्रेट डिप्रेशन पीरियड 1930, लॉर्ड जे एम कीन्स, याद होगा आप लोगों को। आपने प्रोडक्शन कर करके रखे हैं, बट बाकी कंट्री सेल्फ डिपेंडेंट हो गई, आपके प्रोडक्शन की वैल्यू जीरो हो गई, तो ग्रेट डिप्रेशन। अब यूएसए ब्रिटेन को की अगर इकोनॉमी में फ़र्क पड़ेगा तो उनसे जुड़ी हुई पूरी इकोनॉमी में फ़र्क पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा? ठीक है बच्चों, चलो ग्रेट। ओके, और लास्ट क्या, business cycle have serious consequences on the wellbeing of society. जहाँ ये वर्ड आया ना वेलबींग, पूरा फोकस करना है स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग। यार अभी इससे अच्छा एग्जाम्पल तो हो नहीं सकता कि आज हमारे दुनिया में या देश में लोगों की वेलबींग पे बहुत फ़र्क पड़ा है। People are mostly relied on necessary goods. अभी जो लग्जरी वाला पोर्शन है वो डाउनफॉल पे है। अरे अभी जो घरों में है वो अलग बात है, बट लोग नया नहीं खरीदेंगे। लॉजिक समझ रहे हैं? जब कॉन्ट्रेक्शन फेज आता है, जब कॉन्ट्रेक्शन फेज आएगा, जैसे मान लो फॉर एग्जांपल के तौर पर कॉन्ट्रेक्शन फेज आया आपका, ठीक है, तो ये होता है आपका कॉन्ट्रेक्शन, तो आपकी वेलबींग क्या होगी, नीचे जाएगी। जाएगी कि नहीं जाएगी भाई? आप अपने पैसे बचाएँगे, कंजम्पशन कम करेंगे, सेविंग ज़्यादा करेंगे। जब एक्सपांशन फेज आता है तो आपकी वेलबींग बढ़ती है, क्योंकि वो एक प्रॉस्पेरिटी का संदेश होता है, ट्रेंड होता है। अभी इंडिया में फ़िलहाल जो वेलबींग है वो ऐसा है, लोग अपनी जान बचा रहे, अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने की नहीं कोशिश कर रहे, बचाने की कोशिश कर रहे हैं। तो अभी वेलबींग का तो पार्ट ही नहीं है। आप, आप इंडिया का छोड़ो, हम तो फिर भी बेहतर पोजीशन पे है। अब यूएस जैसी कंट्री काय का वेलबींग, लोग वहाँ एक हेल्थ सेक्टर डेवलप नहीं कर पाए अपने लोगों के लिए, एक लाख लोग मरने की स्थिति में वहाँ पर। ऐसी वहाँ लाइफ एक्सपेक्टेंसी वैसी ऑलरेडी कम थी, तो, तो क्या मतलब रहा ऐसी डेवलप कंट्री का जो अपने लोगों की वेलबींग के लिए काम ना है। यानी मतलब ये जो साइकिल चली थी चाइना से, इसने ऑलमोस्ट हर कंट्री को तबाह कर दी, फ्रांस, इटली, बराबर है कि नहीं बराबर है? तो वेलबींग का मतलब standard of living, the welfare of people, समझा पक्का बच्चों? तो ये पूरे फीचर समझ में आ गए आपको। क्वेश्चन पूछ सकता है तो ध्यान से पढ़ना है, ओके। चलो नेक्स्ट पढ़ेंगे हम लोग इंडिकेटर्स। फटाफट इसको खत्म करो, फिर कल इंडिकेटर पढ़ेंगे, परसों दो टॉपिक और बचेंगे, अभी चैप्टर खत्म तीन दिन में, ठीक है बच्चों। इस पर बहुत क्वेश्चन आते हैं तो ध्यान से पढ़ना बच्चों।